तो अगर आप यह सब करते हैं तो आपका गेमिंग चैनल ग्रो होगा और जल्दी से जल्दी मॉनिटाइज भी हो जाएगा हाँ टू गेमिंग चैनल अगर आपके पास एक गेमिंग चानल है या फिर आप गेमिंग चैनल बनाने कि सोच रही है तो यह वीडियो हैं मैं बताऊँगा कि आप अपने गेमिंग चैनल को general को मोनिटाइज कैसे करवाइगे तो आप लोगों को ऐसे पता ही होगा कि इंडिया में पहले उतना गेमिंग चैनल नहीं हुआ करता था बट जब से पबजी आया है इंडिया में तब से लाखो हजारों गेमिंग चैनल बनना शुरू हो गया यूटीव पे इंडिया से तो मैं आज इस वीडियो में बताऊँगा कि आप उनी सब चैनल को यूटीव प्लाट्फरम में कैसे ग्रू करेंगे तो बिना टाइम वेश के चलिए वीडियो शुरू करते हैं आप जब ग्यमिंग चैनल ओपें करते हैं तो आपके पास 0 सब्सक्राइबर, 0 व्यूज और 0 वीडियो रहते हैं तो शुरू में आप लोग क्या करते हैं यह हरेग गेमिंग चैनल में मैंने यह गलती देखा कि शुरू में ही वो लोग लाइफ स्ट्रीम करना शुरू कर द लाइफट्रीम दिखेंगे आपका तो एक भी सब्स्क्राइबर नहीं आपका लाइफट्रीम में व्यो जीरो यह आएगा और मिईल में एक दो आ सकते हैं बाट वोकुछी मिनिट्कुछी सेकंड देखके वोल आपका लाइफट्रीम छोड़के चले तो शुरू शुरू में तो शुरू-शुरू में लाइफ स्ट्रीम मत कीजिए आपको शुरू-शुरू में गेम्स खेलना है आपने दस बार एक गेम खेला दस मैच पबजी में खेला है आपने और आपका एक ही बहुत ही अच्छा दस में चिकन देनर हुआ है बट आपका एक गेम बहुत ही अच्छ करना है ना कि 10 गेमप्लेव को तो आप 10 गेमप्लेव रेकॉर्ड किया और 10 ही अपलोड कर दिया तो आपका गेमप्लेव कोई नहीं देगा छोड़ के चला जाएगा दस में से एक जो बेस्ट होगा या फिर दो जो बेस्ट होगा वही आपको यूट्यूब पर अपलोड करना नहीं है और आप दिन में जितना बार गेम्स खेलेंगे हर एक बार रेकॉर्ड करके गेम्स खेलेंगे क्योंकि मेरे पास भी गेम्न चैनल कहले हुआ करता था मैं जब रेकॉर्डिंग आफ करता था तब मैं अच्छा खेलता था क्यूं मुझे पता नहीं तो उस इस आपके साथ ना हो इसलिए हर एक गेम प्लेज आप रिकॉर्ड करके खेली नेक्स्ट आपको थमनेल अच्छा बनाना है अगर आप थमनेल ठीक नहीं बनाएंगे आप एक चीज याद रखना की आपका जो यूट्यूब में व्यूज आता है वो ज्याद आता है यूट्यूब सर्च से होता है यूट्यूब सर्च में अगर आपका वीडियो आ भी गया तो आपका थमनेल खराब है तो लोग उसमें वीडियो में क्लिक नहीं करेंगे और अगर लोग क्लिक नहीं करेंगे तो आपका चैनल का ग्रोथ नहीं होगा वीडियो का ग्रोथ उतना नहीं होगा और आपका पूरा मेहनत बेकार हो जाएगा इसलिए आप थोड़ा अच्छा attractive thumbnail बनाईए और उसमें लिखिये ऐसा कि 15 kills, solo versus squad ऐसा थोड़ा सा आपके वीडियो के बारे में 2-3 line या फिर 2-3 words आप लिखिये और thumbnail बहुत ही ज्यादा आपको attractive बनाना पड़ेगा तो आपके वीडियो में व्यूज आएंगे और आपका चैनल ग्रू होगा यह सब करने के बाद जब आपका थोड़ा सा सब्सक्राइबर बेस बन जाएगा अच्छा खासा थोड़ा जब सब्सक्राइबर बन जाएगा करणा रहां बड़ जब का सब्सक्राइबर अपको फूला ओधस करना पड़ेगा शुरू-बेट करना पड़ेगा तो क्लीक बेट की स्टाइप का सब्सक्राइबर आपको चुछ भी पतानेए और हो सकता है ऐसा कुछ भी लिखने का कोशिच किजिए और थोड़ा बहुत क्लीक बेट आपके थबनेल और अपने टाइटल में दे दीजिए इससे क्या होगा आपके वीडियो या फिर जो लाइब स्ट्रीम है उसका रैंक करने का चांसे बढ़ जाएगा और बाद में जब यह वीडियो रैंक कर जाएगा तब आप एक काम करना थबनेल और टाइटल दोनों अलग कर देना मतलब बदल देना तब यह मत रखना नहीं तो आपके वीडियो में डिसलाइक आएंगे रिपोर्ट आएंगे और आपका चैनल का जो वीडियो है ओ एजरेस्टिक्टर या फिर स्टाइक भी मिल सकता और आप गेमिंग के रिलेटेड ट्रिक्स और टिप्स वीडियो बहुत ही ज्यादा लोग देखते हैं इन फैक्ट में भी जब पब्जी बैंग नहीं हुआ था तब में भी यह सब देखा करता था और इन सब में लोग का इंटरेस्ट है तो मैं प्रेफर करूं सब को मिलेगा वो गेमिंग लवर्स होगा गेम लवर्स होगा तो आपका चैनल को भी फ्री बूश्ट मिल जाएगा अगर आप शॉट्स वीडियो अपलोड करते हैं ट्राइक हफ्ता में तीन से चार शॉट्स अपलोड करनेगा शॉट्स पर उतना टाइम नहीं लगता है 15 जो मैं बताना चाहूंगा पेशेंस अगर आपके पास पेशेंस हैं तो आप अपने चैनल को करिए नहीं तो अगर पेशेंस नहीं है तो यूट्यूब अगर पेशेंस नहीं है तो आप डिस्ट्रैक्ट हो जाएंगे डी मोटिवेट हो जाएंगा चैनल बंद करतें अपलो भी हो जाएगा जी हाँ इसलिए बहुत ही ज्यादा से ज्यादा अगर आप नया चैनल है तो ज्यादा से ज्यादा वीडियो अप्लोड करने का कोशिश कीजिए अगर यह सब ठीक से करते हैं तो आपका चैनल डेफिनेटली ग्रू होगा और आपका चैनल मॉनिटाइज भी ब अगर आपने इसी वीडियो में मैं को सब्सक्राइब किया है तो नीचे लिख देना आई सब्सक्राइब कमेंट बॉक्स में आप लिख देना आई सब्सक्राइब या फिर मैंने सब्सक्राइब कर लिया है तो मैं आपको रिप्लाइ करने का जरू से जरू कोशिश करूंग Thank you. Stay tuned for more interesting and powerful content.